अगर आप किसी के साथ सिर्फ पैसे या क्रीड के लिए है तो इसका अंसही नहीं हो सकता इसी कंसेप के साथ आज के हमारी मुवी कैनियन यह होलिवड के एक ठिलर मुवी आती है स्टार्ट करने से वेले में आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब इना किसी दिरीगे इस्परेशन स्टार्ट करते हैं मुवी के स्टार्टिंग में हम हमारी चार मेंन कैरेक्टर को देखते हैं यह मुवी हमारी हॉलिवड में सेट हुई है हमारा में कैरेक्टर जिसका नाम में क्रिशन यह मुवी का प्रोडूसर होता है उसके गर्फ्रेंड हमारी और एक मेंन कैरेक्टर है उसका नाम में टैरा आज क्रिशन अपनी असिस्टन जीना उसके बॉइफ्रेंड रायन के साथ डिनर कर रहा था एक्चुली क्रिशन की मुवी में रायन एज लीड हिरो काम कर रहा है यह सब जीना के रिकमेंडेशन से हुआ था यहाँ पर इनकी बात्ची चल रही थी जिसमें क्रिशन कहता है जीना और रायन तुम दोनों की जोड़ी बहुत ही अच्छी लगती है रायन भी क्रिशन और टैरा को कॉंप्लिमेंट करता है इसे explain करते हैं क्रिशन ने का कि हम दोनों एक दूसरी के साथ तो है पर फिर भी हम किसी और के साथ इंटिमेंट हो सकते है पसिव एक दूसरी के साथ होना होता है इसका मतलब है टैरा और क्रिशन यह दोनों डेटिंग एप यूज़ करते है घर पर लड़के लड़कियों को बुलाते है और उनके साथ इंटिमेंट होते है पर यह सब एक दूसरी के सामने ही करते है टैरा के लिए बात ज़रा परस्टनल थी वो नहीं चाहती थी कि किसी को भी इसके बारे में पता चले इसी वज़े से वो ज़रा अनकमवर्डेबल हो कि क्रिश्चन को लगता है कि इस तरीके से रिलेशनशिप होने की वज़े से और टैरा पर ट्रेस्ट कर सकता है यह सारी जीज़े रायन को बहुत ही अजीब लगी क्रिश्चन कहता है कि इसमें अजीब कुछ भी नहीं, इसके बाद इनका टीनर खतम हुआ, कहराने पर टारा क्रिश्चन पर बहुत गुस्सा थी, वो गहती है तुम्हें ये सब चीज़े उन्हें बतानी नहीं चाहिए थी, हमारी प्राइवेट बात है, हमें प्राइवेट बुलाया हुआ था, इसके साथ इंटिमेट हो गए, इंटिमेट होते वक्त इन्होंने रिकॉर्ड भी किया था, घर पर जीना रायन से वोश्चती है, तुम्हें टैरा लगी कैसी, वो बहुत ही ब्यूटिफूल है, रायन कहता है कि फिर से शुरू मत हो जाओ, मुझे सिर् आगे थी कि कास्टिंग के वक्त, टैरा ने तुम्हें कास्ट करने के लिए बहुत सारा फोर्स डाला था, इसी वज़े से शाय थो थोड़ा सा शक कर रही है, अगले दिन टैरा जब शॉपिंग के लिए जा रही थी, तुसे लगता है कि उसका कोई पीछा कर रहा है, आज शॉपिंग मॉल में रायन सी मिली, एक्चुली इन दोनों में रिलेशनशिप थी, इसके बाद उनका परिक अब हुआ था, और फिर टैरा क्रिशन के साथ है, अभी कुछ विक्स पहले दोनों फिर से मिले, तो फिर से इनका अफेर कंटिनू हुआ है, अब मिलने के बाद र दोनों रिलेशनशिप में थे, तो दोनों struggling actors है, तो इनके पास कभी भी पैसा नहीं होते थे, कभी-कभी घर का rain भी pain ही कर पाते थे, इतने struggle में जीना टैरा को सही नहीं लगा, इसलिए उसने रायन को छोड़ दिया था, वो Christian के साथ है, क्योंकि उसे safe लगता है, Christian वैसे भ होते वक्त, उसे kiss करने लग गई, Christian कोई सही नहीं लगता, वो गहता है, हम दोनों के बीच कोई भी प्यार नहीं है, हम सिर्फ intimate हो सकते है, उसे कोई भी attachment नहीं चाहिए, इस बात से सिंध्या को बहुत बुरा लगा, कहती है, फेसे वापस मताना, अगली दिन Christian की assistant जीना ने टेरा को उसके plans पूछे, टेरा actual में थोड़ी सी uncomfortable थी, वो Christian के साथ जब relationship में गई थी, तो कुछ और चाहती थी, अब life से कुछ और चाहती है, इनकी meeting actual में Christian ने plan की थी, वो जानना चाहता था, इटेरा के mind में जल क्या रहा है, उसे शक है, इसाय तो उस पर cheat कर रही है, जीन start होने वाली है, पर इसमें भी उसे जादा कुछ पैसे मिलेंगे नहीं, जीस बार में वो part time काम करता है, उस बार के owner के पास हो गया, उससे उसने extra shift मांगी, बार का owner ये gay था, और जिनें भी पैसो की जरूत होती थी, उन्हें वो exploit करता था, वो Ryan के साथ भी intimate होने की कोशिश कर रहा था, पर Ryan वहाँ से चला जाता है, इसके बाद वो Tara से मिला, उसके साथ intimate हो गया, actually Christian Tara और Ryan पर नज़र रख रहा था, उसे पता चल गया कि इन दोनों में affair है, अब Ryan को torture करने के लिए, Christian डारेकली movie के डारेक्टर के पास गया, उससे कहता है, एक राद तुम रायन को त पसन नहीं आई, वो एक करने नहीं वाला था, पर Christian कहता है, यहाँ पर बहुत सारे डारेक्टर है, मैं किसी को भी हायर कर सकता हो, अपने जौब जाने की फियर में एक डारेक्टर ही करने के लिए मान जाता है, एक दिन जिना के आइपड पर Ryan Christian का schedule देखता है, उसमें से सिं जिना फिटनेस कोच बन चुकी है, पर उसे पता है, Christian उसके पास क्यों जाता है, रात में दोनों बाट टब में थे, तभी टैरा के बारे में बात कर रहे थे, जिना कहती है, उस दिन में टैरा से मिली, और वो मुझे डरी हुई सी लग रही थी, आज रात ही, Ryan को डारेक्ट होना पड़ेगा, इस बार अपने हालाद से Ryan तंग आ चुका था, वो compromise कर लेता है, अगली दिन टैरा को एक message मिला, जिसमें लिखा था, तुमारी life खत्रे में है, यह उसे बहुत याजीब लगा, वो Christian से बहान बनाती है, या अपने friend से मिलने के लिए जा रही है, जिसने message क को समझ में आ गया, कि कुछ ना कुछ तो गरबर है, वो टैरा की room में जाकर उसका mobile चेक करता है, टैरा ने अवे भी notice किया, कि उसका कोई ना कोई तू पिछा कर रहा है, टैरा address वर भोजी, तो actual में सिंध्या का address था, सिंध्या कहती है, Christian जब तुमारे साथ relationship में आया, उसस कोई बड़ी बात नहीं, उसकी बहुत सारी girlfriend रहे चुकी है, उसे इसे कोई भी फरक नहीं पड़ता, सिंध्या कहती है, Christian बहुत ही dangerous है, मुझे बता है, कि वो तुमारे साथ भी games खेलता होगा, टैरा कहती हमारी relationship अलग है, तुम इसे समझ नहीं सकते, सिंध्या ने का, हमार relationship भी तुमारी तरह ही थी, एक दिन उसने बहुत सारे लोग को घर पर बुलाया, मेरे साथ वो जबदस्ती intimate हो गए, मुझे हो hospital में admit करना पड़ा था, वो वान कर रही थी कि Christian से वो दूर चली जाए, टैरा कहती है, तुम careful नहीं थी, Christian मुझे कभी भी हट नहीं कर सकता, वो सब की information निकल वाली है, वो बहुत ही गुस्सा हो गया था, रात में टैरा जब घर पर आई, तो कहता है, कुछ लोग हमारे यहां आने वाले है, टैरा भी कहती कि बुला लो, उसे कोई भी problem नहीं था, रात में 3-4 लोग इनके साथ आये, और यह सारे मिलकर intimate हो गए, अगली स क्रिश्चन ने कभी भी सिंत्या को हट नहीं किया, आज दिन भर रायन ने नोटिस किया था, कि उसका कोई ना कोई तो पीछा कर रहा है, उसने फाइनली उस आदमी को पकड़ लिया, और कहा, कि जाओ और क्रिश्चन को बता तो, कि मैं उससे नहीं डरता, उसे जो भी करना है, वो इस सब कर सकता है, इसके बाद रायन एटियम से पैसे निकालने के लिए गया, पर रायन ने उसका अकाउंट हैक करकर, उसके सारे पैसे गायब कर दिये थे, इस बार रायन बहुत ही जादा गुस्सा हो जाता है, अगली सुबह जब टैरा उठी, तो उसका फोन उसे कई भी मिल नहीं रहा था, वो कॉल लगाती है, तो क्रिशन के पास है, उसे कंफरंट करती है, कि मेरा मोबैल तुमारे पास क्यों, क्रिशन भी उस वर गुस्सा आओ गया, वो कहता है, मुझे पता है, कि तुम में और रायन में अफेर है, वो आउट आफ कंट्रोल होकर, उ सब कुछ उसने उसे बता दिया, जीना बहुत ही जादा गुस्सा आओके, वो गयती है, कि अभी क्या भी यहां से चले जाओ, मैं ध्यान में रखूंगे, कि कवे भी किसी भी मूवी में तुम काम ना करो, टारा को मारने के बाद क्रिशन को बुरा लग रहा था, तो अपने साइकोलोजिस्ट के पास हुगया, वो उससे कहता है कि नॉर्मली मैं ऐसा कुछ भी नहीं करता, पर मेरा कंट्रोल चला गया था, इस थेरपी में आना क्रिशन को सही नहीं लगता, उसके फादर ने उसे गंबल सरिक किया, इसी बज़े से उसे आना पढ़ता है, उसके पास पाना चाहती थी, क्रिशन बात्रूम में जाकर कपड़ी चेंज करता है, वो जब बाहर आया, तो उसके हाद में नाइफ थी, उसने सिंध्या को मार डाला, वो रायन को कौल लगाता है, कहता है, तुमने सिंध्या के साथ किया क्या, वो रायन को सिंध्या के मर्डर में फसा आजाता था रायन जल्दी से सिंध्या के पास पहुचा और वह बहुत ही डर जाता है इसके बाद जब क्रिश्चन घर पर आया तो टारस सब मेरे लिए काम करना पड़ेगा अगर तुम्हें पुलीस ने बूचा तो बताना कि आज पुरा दिन मैं तुम्हारे साथ था डरा कन्फ्यूस्ट होगे वो पुछते हैं तुमने ऐसा क्या किया ग्रिश्चन कहता है मैं तुम्हें जैसा कहा है सिर्फ वही करो अगर तुम नही करती तुम्हें रायन को मार डालूंगा और तुम्हें पता है कि मेरे पास इतने पैसे है कि कुछ भी करकर मिया से भाग सकता हो टैरा के पास भी कोई आप्शन नहीं था रायन को बचाने के लिए उससे पुलीस से जोट बोलना ही पड़ता है इसके बाद मुवी में डिरेक में कुछ पता है टैरा कहती कि कोई भी पकड़ा नहीं गया एक सस्पेक्ट था पर उसके खिलाफ कोई ज्यादा एविडेंस नहीं मिले इसका मतलब है क्रिश्चन रायन को फ्रेम तो करना चाहता था पर रायन इससे बच गया यह फ्रेंड बुशती है क्या अभी भी तुम क्रिश्चन के कॉंटाइक में हो टैरा गयती है हमारा एक साल पहले प्रेक अप हो गया उसके बाद हम सिर्फ सोशल मीडिया पर एक्टिव है कोई भी परसनल कॉंटाइक नहीं रखते इसके बाद यह फ्रेंड बात्रूम गई और उसने रायन को कॉल लगा एक्च्वल राय जिना के साथ था क्योंकि उसे मूवी मिल पाए अलगर पार्टनर के होने के साथ भी यह दोनों चीट करते रहें फाइनली इनकी रिलेशनशिप का एक डारक एंड हुआ यह कभी एक साथ हो नहीं सकते इसे डारक एंडिंग के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आपको थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखे है